सो मैं ऐसे ही यूट्यूब के ऊपर घूम रहा था, ऐसे ही रैंडमली स्क्रॉल कर रहा था, तभी मुझे बहुत सारे खतरनाक खतरनाक अजीब अजीब mods दिखाई दिए। ये सारे mods काफी ज्यादा वियर्ड और फनी थे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इनके ऊपर वीडियो बनाई जाए। और इसी वजह से आज की इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूँ top ten crazy mods in shadow fight 2 के बारे में। और जो नंबर वन वाला मॉड है वो तो बिल्कुल क्रेजी है। सो वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक, और अगर तुम चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि मैं ऐसे ही और वीडियोस लाता रहता हूँ। So without further ado let's jump into the video. तो नंबर टेंथ पोजीशन पर है साइटामास मॉड। वेल, क्या तुमने कभी सोचा है क्या होगा अगर साइटामा shadow fight 2 में आ जाए? वेल, ऐसा ही कुछ होता है इस मॉड के अंदर। और अगर आपको नहीं पता कि साइटामा कौन है तो साइटामा मेन प्रोटैगनिस्ट है one punch man anime series का, और ये वो कैरेक्टर है जो कि एक ही पंच में किसी को भी खत्म कर सकता है। और इस मॉड के अंदर आप इसी साइटामा से खेल सकते हो और खतरनाक खतरनाक कैरेक्टर्स को एक ही पंच में खत्म कर सकते हो। सो, जैसा तुम gameplay के अंदर देख सकते हो, जब मिनी टाइटन की और साइटामा की फाइट होती है तो मिनी टाइटन पहले अटैक करता है साइटामा के ऊपर, लेकिन जब साइटामा एक ही पंच देता है उसको तो मिनी टाइटन खत्म हो जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं, अगले राउंड में जब सुपर टाइटन आता है तो सुपर टाइटन भी कुछ उखाड़ नहीं पाता साइटामा का, और साइटामा उसको एक ही पंच में खत्म कर देता है। और यहाँ पर मैं और एक बात बता दूं कि इसका गेम की मेन स्टोरी लाइन से कुछ भी लेना देना नहीं है। और इस मॉड में तो आप कोलोसल टाइटन को भी एक ही पंच में खत्म कर सकते हो, लॉल। और क्या तुमने वन पंच मैन एनीमे देखा है? मुझे कमेंट्स में जरूर बताना, I would love to know. Personally मुझे ये मोड इतना कुछ खास पसंद आया नहीं, क्योंकि एक टाइम के बाद तुम भी बोर हो जाओगे बस एक ही पंच में अपने ओपोनेंट को खत्म कर कर। हाँ, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में इस मोड से खेलने में तुम्हें बहुत मजा आएगा, लेकिन बाद में डेफिनेटली तुम भी बोर हो जाओगे। तो अब जो मोड हमारी इस लिस्ट में नंबर नाइन्थ पोजीशन पर है वो तो एकदम क्रेजी है। मैं बात कर रहा हूँ टाइटन वर्सेस कोविड नाइनटीन की। सो हम सभी को याद ही होगा कि कोविड नाइनटीन ने सभी को कितना ज्यादा परेशान किया था, लेकिन shadow fight 2 के मॉडर्स ने कोविड नाइनटीन को ही परेशान कर दिया। इस मॉड के अंदर तुम एज टाइटन प्ले करते हो और कोविड नाइनटीन के अगेंस्ट लड़ते हो। और इस कोविड नाइनटीन का कैरेक्टर डिजाइन जिसने भी बनाया है काफी ज्यादा फनी बनाया है, और इनफैक्ट इसके हाथों में वेपन्स भी दिए हैं जो कि साइट लाइक पेयर वेपन्स है। और इस कोविड नाइनटीन के हाथ पैर काफी दुबले हैं और ये बैक फ्लिप और फ्रंट फ्लिप दोनों कर सकता है। और ये सही में बहुत ज्यादा फनी मॉड है, क्योंकि मैंने दूर दूर तक सोचा नहीं था कि shadow fight 2 के अंदर कोई कोविड नाइनटीन का कैरेक्टर डालेगा। सिर्फ इतना ही नहीं, जिसने भी ये कोविड नाइनटीन वाला मॉड किया है उसने लोकेशन के बैकग्राउंड के ऊपर कोविड नाइनटीन के वॉलपेपर्स तक डाल रखे हैं। इसके अलावा अटैक के दौरान सोप एनिमेशन भी हमको दिखाई देता है, लॉल। लेकिन इसके बाद के जो mods है वो इससे भी ज्यादा क्रेजी है और उनके सामने ये कुछ भी नहीं है। सो अब जो मॉड हमारी इस लिस्ट में नंबर एट पोजीशन पर है वो है titan versus all bosses mod. So हम सभी को पता है कि टाइटन बहुत ज्यादा पावरफुल है, इनफैक्ट सारे बॉसेस से ज्यादा पावरफुल अकेला टाइटन ही है। सो क्या होगा अगर टाइटन लिंक्स, शोगन, हर्मिट और बाकी सबसे लड़ेगा? वेल, वैसे तो ये सारे बॉसेस उसी के लिए काम करते हैं, लेकिन इस मॉड के थ्रू हमको समझ में आएगा कि क्या होता अगर टाइटन उन सबके अगेंस्ट लड़ता। सो इस मॉड के अंदर तुम एज टाइटन प्ले कर सकते हो और जितने भी boss है उन सबसे लड़ सकते हो, फिर चाहे वो लिंक्स हो, हर्मिट हो, बुचर हो, वास्प हो, विडो हो, शोगन हो, या फिर volcano, megalith, fungus, vortex, phantom, arcos, हॉक्सेन, कार्सर, ड्राकेना, टेनेब्रिस एक्सेट्रा जो कुछ भी हो। और सच्ची बता रहा हूँ, जो टाइटन की डेसोलेटर स्वॉर्ड चलाने में मजा है वो कोई भी वेपन में नहीं है। सिर्फ इतना ही नहीं, तुम एज टाइटन बनकर टाइटन के अगेंस्ट भी लड़ सकते हो, लॉल। एंड ऑब्वियसली क्योंकि टाइटन इतना ज्यादा पावरफुल है, इस वजह से ज्यादातर बॉसेस उसके अगेंस्ट टिक नहीं पाते। And I don't know why, वैसे तो इटर्नल्स टाइटन से ज्यादा पावरफुल है, लेकिन इस मॉड के अंदर टाइटन उनको भी पीट देता है। और अगर तुमने भी कभी सोचा था कि एज टाइटन अगर हम प्ले करते तो क्या होता, तो ये मॉड तुम्हारे लिए है। सो अब जो मॉड हमारी इस लिस्ट में नंबर सेवन पोजीशन पर है वो है all bosses एबिलिटीज मॉड। तो ये मॉड काफी ज्यादा कूल है और इस मॉड की मदद से आप सारे बॉसेस की एबिलिटीज को यूज कर सकते हो बॉसेस के अगेंस्ट ही, यानी कि हर्मिट, शोगन, विडो, वास्प जितने भी बॉसेस है उन सब की एबिलिटीज को तुम यूज कर सकते हो अलग अलग बॉसेस के अगेंस्ट। और ये देखने में काफी ज्यादा मजा आता है जब बॉसेस को उनकी ही एबिलिटी से मारा जाता है। लाइक जो डीमंस की बॉस एबिलिटीज है उनको तुम यूज कर सकते हो इटर्नल्स के अगेंस्ट। जैसे तुम इस gameplay के अंदर देख सकते हो कि हमारी वॉल्केनो के अगेंस्ट फाइट होती है और हम एक खतरनाक फ्लाइंग बॉस एबिलिटी को यूज कर सकते हैं। और तुम मुझे कमेंट्स में बताओ कि ये फ्लाइंग एबिलिटी कौन से बॉस की है। सिर्फ इतना ही नहीं, तुम शोगन की भी एबिलिटी यूज कर सकते हो जो कि बहुत ज्यादा कूल है, जैसा इस gameplay क्लिप के अंदर वो मेगालाइथ के अगेंस्ट यूज कर रहा है। साथ ही साथ तुम इनविजिबल भी हो सकते हो और इनविजिबल होकर भी अटैक कर सकते हो। और इसमें मुझे सबसे ज्यादा कूल एबिलिटी लगती है हर्मिट की, जिसमें तुम लेविटेट करते करते लाइटनिंग अटैक्स देते हो अपने ओपोनेंट को। तो अब जो मॉड हमारी इस लिस्ट में नंबर सिक्स पोजीशन पर है उसका नाम है लूफी मॉड, यानी कि वन पीस मॉड। और अगर तुम्हें नहीं पता कि लूफी कौन है तो लूफी फिक्शनल कैरेक्टर और प्रोटैगनिस्ट है मांगा सीरीज वन पीस का। और वैसे तो इस मॉड के अंदर आपका अवतार आइकॉन चेंज नहीं होता, लेकिन कैरेक्टर डिजाइन पूरी तरह से चेंज हो जाता है। और मांगा और एनिमे वाले लूफी की तरह इस लूफी ने भी हैट पहन रखी है और इसके अटैक्स काफी ज्यादा अच्छा डैमेज देते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, वो लॉन्ग रेंज अटैक्स भी दे सकता है बस अपने हाथों को लंबा कर कर। और जब वो अपने हाथों को लंबा कर कर लॉन्ग रेंज अटैक देता है तो इतना ज्यादा डैमेज मिलता है कि एक ही अटैक में सामने वाला ओपोनेंट खत्म हो जाता है। सेम लाइक साइटामा, इसके भी वन पंच में इतनी ज्यादा पावर है कि ओपोनेंट की हड्डी पसली टूट जाती है। तो अब जो मॉड हमारी इस लिस्ट में नंबर फिफ्थ पोजीशन पर है वो है ऑल टाइटन्स मॉड। और ये मॉड काफी ज्यादा क्रेजी है और इस मॉड के अंदर आपको बहुत सारे अलग अलग टाइटन्स देखने के लिए मिलते हैं। और ये सारे टाइटन इतने ज्यादा अजीब और इतने सारे हैं कि आप कभी सोच भी नहीं पाओगे कि ये कभी गेम के अंदर एग्जिस्ट कर भी सकते हैं। वैसे तो ये मेन स्टोरी लाइन में एग्जिस्ट नहीं करते और मोड कर कर डाले गए हैं, लेकिन काफी ज्यादा कूल है। और इस मॉड के अंदर इन बहुत सारे अजीब अजीब टाइटन्स को हराने के बाद आप फाइनली सबसे ज्यादा अजीब टाइटन से लड़ते हो। तो सबसे पहले आपकी फाइट होती है बेबी टाइटन से। सो बेबी टाइटन का साइज काफी ज्यादा स्लो है, लेकिन जस्ट लाइक टाइटन इसका बॉडी आर्मर और वेपन सेम एज टाइटन है। और वैसे तो ये बेबी है तो इसका साइज और कम होना चाहिए था, लेकिन क्योंकि ये टाइटन का बेबी है इस वजह से इतना बड़ा बेबी है कि ये हमारी हाइट जितना आता है गेम के अंदर। लेकिन इस बेबी टाइटन को कमजोर समझने की गलती बिल्कुल मत करना, क्योंकि ये बेबी टाइटन बहुत ज्यादा पावरफुल है। इसके बाद आप लड़ते हो यंग टाइटन से। एंड पता नहीं क्यों यंग टाइटन यंग कम और कपोशी ज्यादा लग रहा है। बाकी एक चीज तो नोटिसेबल है कि इसकी स्पीड काफी ज्यादा है और ये बेबी टाइटन से ज्यादा बड़ा है। और जब आप टाइटन को हरा देते हो तो आप लड़ते हो सुपर टाइटन से। और सच्ची बता रहा हूँ, मुझे सुपर टाइटन का कैरेक्टर डिजाइन बहुत ज्यादा ओपी लगा।
लाइक तुम इसकी बस तलवार का साइज देखो, कितनी ज्यादा बड़ी स्वॉर्ड है इसके पास। सिर्फ इतना ही नहीं, उसके पास हॉर्न लाइक उसके सर के ऊपर कुछ तो बना भी हुआ है जो कि काफी ज्यादा कूल लगता है और काफी ज्यादा बफी भी है। इस वजह से इससे लड़ने में बहुत ज्यादा मजा आता है। एंड नाम की तरह ही ये भी काफी ज्यादा पावरफुल होता है और इससे लड़ने में काफी ज्यादा हालत खराब होती है। और जब आप सुपर टाइटन को हरा देते हो उसके बाद आपकी फाइट होती है एनर्जाइज टाइटन से, जो कि बहुत ज्यादा फास्ट है। और ये टाइटन इतना ज्यादा स्पीड में मारता है कि आपके पास टाइम भी नहीं होगा कुछ रिएक्ट करने के लिए, इससे पहले कि आप रिएक्ट कर पाओ या आपको मार चुका होगा। इसी वजह से इस टाइटन से लड़ना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है। लेकिन अगर आपने किसी तरह से इसको हरा दिया तब आपकी फाइट होगी लेजेंडरी टाइटन से। और ये जो लेजेंडरी टाइटन है ये बहुत ज्यादा पावरफुल तो है ही, साथ ही साथ इसके पास सारे कैरेक्टर्स है और सारे कैरेक्टर्स को एक साथ लेकर आ जाता है आपसे लड़ने के लिए। एंड सच्ची ये मॉड बहुत ज्यादा क्रेजी था भाई। सो अब जो मॉड हमारी इस लिस्ट में नंबर फोर्थ पोजीशन पर है वो है thousand shadows versus titan. So ये मॉड काफी ज्यादा सिंपल सा है। इसके अंदर आप हजार शेडोज को लेकर आ जाते हो टाइटन से लड़ने के लिए और एक साथ सारे हजार के हजार शेडोज टाइटन के अगेंस्ट लड़ते हैं। और ये सारे के सारे हजार शेडोज टाइटन के ऊपर कूद जाते हैं और उसको इतना ज्यादा मारते हैं कि कुछ ही मिनटों में उसका खेल खत्म। लेकिन इस मॉड में एक लूप होल है, अगर इतने सारे शेडोज में से उसने सही वाले शेडो पर अटैक कर दिया तो बाकी के शेडोज कुछ नहीं करते। लेकिन अगर रियल शेडो का एक भी पंच बैठ गया तो बाकी सारे उसके क्लोन शेडोज टाइटन के ऊपर लगातार हमला करते हैं। और पर्सनली मुझे ये मोड काफी ज्यादा कूल और फन लगा और मैं खेलना चाहूंगा इस मोड से और टाइटन को हराने में बहुत ज्यादा मजा आएगा हजार शेडोज का यूज कर कर। सो अब जो मॉड हमारी इस लिस्ट में नंबर थर्ड पोजीशन पर है वो है shadow versus all siren head mod. और इस सायरन हेड के बारे में तो तुम्हें पता ही होगा, ये एक 12 मीटर टॉल ह्यूमनाइड क्रिएचर है जो कि काफी ज्यादा खतरनाक दिखता है और इसका एक स्केलेटल फ्रेम भी है। सो इस मॉड के अंदर हमारी सबसे पहले फाइट होती है सायरन हेड से, जो कि काफी ज्यादा दुबला पतला होता है, लेकिन इसको हल्के में लेने की गलती बिल्कुल मत करना क्योंकि ये बहुत ज्यादा पावरफुल होता है, लेकिन हम इसको बहुत बुरी तरह से मार देते हैं। और इस सायरन हेड को डिफीट करने के बाद आपकी फाइट होती है टाइटन सायरन हेड से। लाइक व्हाट द हेल, क्या बना रखा है भाई इसको। जो कुछ भी है वेल काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। और सिर्फ इतना ही नहीं, तुम और सुनो, जब ये टाइटन सायरन हेड को तुम हरा देते हो उसके बाद तुम्हारी फाइट होती है सुपर सायरन हेड से। और ये सुपर सायरन हेड वैसे तो बहुत ज्यादा पावरफुल होता है, लेकिन हम इसको हरा देते हैं। और जब तुम इसको हरा देते हो तो उसके बाद तुम्हारी फाइट होती है एनर्जाइज्ड सायरन हेड से। और ये एनर्जाइज सायरन हेड बहुत ज्यादा फास्ट होता है और बहुत स्पीड में हम पर अटैक देता है, लेकिन तुम भी इसको किसी तरह से हरा सकते हो ध्यान लगाकर और सही से अपने स्किल्स को यूज कर कर। और जब तुम इस एनर्जाइज सायरन हेड को हरा देते हो तब तुम्हारी फाइट होती है लेजेंडरी सायरन हेड से। और इस सायरन हेड को देखकर ऐसा लग रहा है कि फाइनली अब इसने खाना खा लिया। और सबसे ज्यादा यूनिक और अजीब बात तो ये है कि इन सायरन हेड से लड़ने के दौरान ये काफी ज्यादा अजीब आवाज निकालते हैं जिससे कान फट जाते हैं। तो अब जो मॉड हमारी इस लिस्ट में नंबर सेकंड पोजीशन पर है वो है थैनोस मॉड। तो ये मॉड इतना ज्यादा अजीब है कि इसके अंदर थैनोस गॉन्टलेट्स के अगेंस्ट लड़ रहा है, लॉल। सिर्फ इतना ही नहीं, पता नहीं क्यों थैनोस रिटायर होने के बाद शायद से अलग अलग मॉन्स्टर से भी लड़ रहा है। इस वजह से इस मॉड के अंदर तुमको देखने को मिलते हैं बहुत सारे अलग अलग मॉन्स्टर्स जिनके अगेंस्ट तुम लड़ सकते हो। और अब तक की जो मैंने सबसे ज्यादा रैंडम चीज देखी है वो ये है कि थैनोस गॉडजिला बनकर किसी पता नहीं क्या है, एक्स्ट्रा स्लाइड के ऊपर अटैक कर रहा है, व्हाट द हेल, क्या क्या चल क्या रहा है। और अगर तुमको ये चीज अजीब लग रही थी तो ये तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि इस मॉड के अंदर हमको इतने सारे अजीब अजीब मॉन्स्टर्स देखने के लिए मिलते हैं जिनकी हद नहीं है, जैसे कि S C P zero nine six, Venom और भी बहुत सारे। मुझे तो लगता है कि मार्वल में अपना काम खत्म करने के बाद थैनोस रिटायर हो चुका है और अब shadow fight 2 में पार्ट टाइम जॉब कर रहा है। तुम्हें क्या लगता है कमेंट्स में जरूर बताना। सो, अब जो मॉड हमारी इस लिस्ट में नंबर वन पोजीशन पर है वो है किंग कॉन्ग मॉड। क्या तुमने कभी सोचा था कि किंग कॉन्ग shadow fight 2 में आएगा? नहीं ना? वेल अब सोचो, क्योंकि वो आ चुका है। लिटरली मॉडर्स ने क्या दिमाग लगाया पता नहीं, लेकिन किंग कॉन्ग को वो shadow fight 2 में लेकर आ गए। सिर्फ इतना ही नहीं, वो किंग कॉन्ग को हल्क से लड़ा रहे हैं, किंग कॉन्ग को गॉडजिला से लड़ा रहे हैं और पता नहीं स्लेंडर मैन, सायरन हेड, न जाने किन किन से लड़ा रहे हैं। और अब तक का ये मुझे सबसे ज्यादा अजीब मॉड लगा, क्योंकि इसके अंदर तुम एक्स्ट्रा स्लाइड से लड़ रहे हो, एक अर्थ बॉम्ब लाइक मॉन्स्टर से लड़ रहे हो और भी न जाने कितने सारे अजीब अजीब मॉन्स्टर से लड़ रहे हो। और लोकेशन की बैकग्राउंड के ऊपर लिटरली एक सिटी बन चुकी है। वैसे सच्ची बताऊं तो माना कि ये मॉड काफी ज्यादा अजीब है, लेकिन दिखने में काफी ज्यादा कूल लगता है और ऐसा लगता है कि इसको खेलने में काफी ज्यादा मजा आएगा। वेल, क्या तुम्हें किंग कॉन्ग पसंद है या गॉडजिला पसंद है, कमेंट्स में मुझे जरूर बताना। और अगर तुमको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दो, और अगर तुम चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और अगर तुम मुझे कोई टॉपिक रिकमेंड करना चाहते हो तो वो भी तुम comment सेक्शन में कर सकते हो। बाकी मैं मिलता हूँ तुमसे अपनी अगली वीडियो में। So bye bye, take care and finally thanks for watching.